देखिए फ्रेंग्स यह है वारांसी का रंग बिरंगा रोशनी से नहाया हुआ रेलवे स्टेशन जो की चमक रहा है रोशनी से और बहुत ही शानदार बन गया है लाल, नीली, पीली, हरी, पिंक सब तरह की रोशनी है और यहां पर एक बड़ी सी स्क्रीन लगी है जहां पर की हवान होते हुए दिखाया जा रहा है और यह देखिए खुबसूरत रेलवे स्टेशन बनारस का यह रेल बेस्टेशन इतना ज़्यादा खुबसूरत है कि आंखें ही नहीं ठकती है इसे देखते हुए इसकी चेंज होती हुई ये रोशनिया बेहत खुबसुरत लगती है इस शहर को और ज्यादा चमकाती है निखारती है ये देखिए उपर इसके धरम चक्र भी लगा हुआ है धरम चक्र वरांजी के रियलवे स्टेशन पे लगा हुआ ये देखिए और इसके एक दम तिरंगा ये देखिए बिल्कुल सामने स्टेशन के तिरंगा लहरा रहा है खुबसुरत इधर की तरफ सीधी हाथ को इस तरह की मिनार है जिसमें रंग बदलते रह रहे हैं खुबसुरत लग रहा है ना गुमबद है बीचों बीच रोशनी से नहाया हुआ रंग बदलता और इधर का गुमबद ये और फिर एक पिलर सा खड़ा है जिस पर किसी संत की तस्वीर उकेरी गई है और इस पर दीपक जलाए गए है और ये दीपक हमेशा जलते रहते हैं बुझते नहीं हैं इलक्ट्रोनिक दीपक हैं शायद कितना सुन्दर लग रहा है ना ये अब इस स्टेशन है ये नया बना है ये स्टेशन और इसकी खुबसूरती देखिए आप इसमें अंदर गुस्ते ही मुझे ये देखने को मिला ये देखिए ये उपर मेरे खाल ये सूर्य भगवान बना रखे हैं और ये पक्षी उड़ रहे हैं और ये नीचे ये क्या है है क्या है पता ने और इधर नीचे ये पेड़ है जिन्नोंने थाम रखा है मेरे ये कोई नगरी है बनारस नगरी जिसको व्रिक्षों ने थाम रखा है क्या कहानी है पता ने और ऐसा ही इधर ये बना हुआ है ये ऐसा बना हुआ है इधर भी पक्षी उड़ रहे हैं और व अच्छा ये भोले नाद हैं क्योंकि इनके गले में सांप है तो ये भोले नाद हैं जिनके चारो तरफ ये पक्षी है और ये इनके केश है सितारे हैं इदर और नीचे शिवलिंग बना हुआ है और इदर ये अशोग चक्र का हाँ जी ये बना हुआ है और यह ईट ब्रास कलर का है जो जत्रन है, बहुत सुन्दर है, और यह बीच में यह बड़ा सा शिवलिंग है, हाँ जी बीच में यह बड़ा सा और यह देखिए पूरी तरह शीशे का है, काच से इसका पार्टिशन करा हुआ है, ताकि आरक पर दिखाई दे, यहां से हम बाह इन का स्टेशन दिखाया था ना वो ट्रेन और आगे फॉंटेन लगे हुए देखिए यहां से अंदर से भी दिखाई दे रहा है और यह देखिए कितना बड़ा स्टेशन है बिल्कुल चमक रहा है जिसे फॉरन के स्टेशन होते हैं लाइट की रोशनी आपको इसके फर्ष म को इस तरह करता है यहांपर 8 गेट्ट हैं जिनको जिन पर अलग अलग प्लेटफॉर्म बने हुए आप जहां पर ट्रेंज आती हैं और यह एरिया है सिटिंग एरिया जहांपर कफी लोग बेट सकते हैं मैं कि दुस्सों लोग तो बैट सकते आपको अभी एक यह सिटिंग arrangement यहाँ पर है और दूसरा arrangement sitting का वहाँ पर है जहां train खड़ी है न ऊधर भी इतना ही बड़ा platform है और इतनी बड़ी sitting arrangement है और बीच में यह कांच का partition है तो कांच के partition से साइज और भी बड़ा बड़ा लग रहा है इस इसको और भी बड़ा लग रहा है और लाइट इस पर और ज़ादद चमक रहे हैं यह दे ची कि इतने दूर तक इस में सेट्अंग अरेंजमेंट हैं और इतने सारे पैसेंजर्स अपने ट्रेन के आने का वेट कर रहे हैं और बड़े अराम से वेट कर रहे हैं क्योंकि यहां पर ना गर्मी लग रही है न तो गर्मी लग रही है न शरी लग दीए और यह बड़े-बड़े कांच के partition इसको और भी सुंदर बना रहे हैं कि अधयात्म की नगरी बनारस कौन नहीं आना चाहेगा अगर वहां पर रेलवे स्टेशन इतना खुबसरत होगा देखिए तो किस तरह से यह पैसेज बनाया गया इसको बंद रखा गया किसी तरह से यहां पर कुछ काम हो रहा होगा और यहां एक गार साब बैठे हैं और यह सामने ट्रेन आकर रुकी है कोई ग बंदगी नहीं है कोई जमीन पर लोग बैठे इंतजार नहीं कर रहे हैं बहुत अच्छे से अनॉंस्मेंट हो रही है लोगों को बताया जा रहा है और यहां पर भी अच्छा सिटिंग अरेजमेंट किया गया है बैठने के लिए खुबसूरती से लोग बैठे हैं रिलेक् पूरी है और बार बार है नहीं हो रही है इंग्लिश में भी हो रही है और हिंदी में भी हो रही है यह देखिए आपको सुनाई दे रहा होगा क्योंकि मैं आवास कोई एडिट नहीं कर रही हूं ताकि आपको यहां की औरिजनल आवास भी सुनाई दे यह बहुत जरूरी ह किसी भी जगे को महसूस करने के लिए अगर आप महां की औरिजनल आवाज नहीं सुनेंगे न तो आपको महां पर अपने होने का एहसास नहीं होगा और मैं अपने व्लॉक्स में ये चीज़ बहुत ध्यान रखती हूँ अगर किसी जगे की आपको औरिजनल आवाज सुनना जरूरी है तो मैं अपनी आवाज उसको एडिट करती नहीं बादने बिल्कुल ऐस इट इस आप लोगों को दे देती हो तब कि आपको औरिजनलिटी महसूस हो मैं चलती जा रही हूँ पैदल पैदल चल रही हूँ बहुत बड़े बड़े प्लेटफॉर्म से हैं और इस तरह ये देखिए इस तरह यहां पर ट्रेंस खड़ी हुई है देखने में लगता ही नहीं है इंडिया की ट्रेंस है क्योंकि इंडिया की ट्रेन गंदी होती थी, उनके ओपर मिट्री चड़ी होती थी, उनका कलर पहचानना भी मुश्किल होता था, आप ये भारत के जंडे से सजी हुई ट्रेन्स, कितनी खुबसूरत हैं, साफ सुत्री हैं, सजी हुई हैं, यहां तक की एंट्रेन्स की जगे बिल्कुल साफ है, कोई गंदी नहीं है, और प्लेटफॉर्म आपको दिखाई दे रहा होगा, चमकता हुआ, तो बहुत अच्छा लगता है, अगर ऐसा प्लेटफॉर्म हो, ऐसा रिल्वेस्टेशन हो, तो हर कोई आना चाहेगा, है ना, तो आपको बनारस का स्पेशल, चलिए, आप देखिए, मज़ा लीजिए, और चल्ज मिलते हैं, व्लॉग पसंद आया हो, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, जय हैं, यहाँ पर दो रिल्वेस्टेशन है, एक है दश्मिश्य स्टेशन और एक है नया बना हुआ एक देश्ण बेहर शानदार बने हुए हैं, बहुत सुन्र है, दोनों देखने लाइक है,